नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्वतंत्रता दिवस पर Cm Hemant ने दी अबुआ आवास योजना की सौगात। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर राज्यवासियों को कई सौगात दी है। इसके तहत जरूरतमंदों को आवास देने के उद्देश्य से अबुआ आवास योजना की शुरुआत की। झंडोत्तोलन के बाद राज्यवासियों को संबोधित करते हुए कहा है कि सभी को तीन कमरे का आवास उपलब्ध कराने के वादे को आज पूरा किया गया। आगामी दो साल में पंद्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक खर्च कर राज्य सरकार अपनी निधि से जरूरतमंदों को आवास उपलब्ध कराएगी। बता दें, अबुआ आवास योजना पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन लंबे समय से काम कर रहे थे। दरअसल जब केंद्र सरकार की ओर से प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत राज्य के आठ लाख ग्रामीणों को बेघर को आवास नहीं मिला, तब मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री से लेकर नीति आयोग तक के समक्ष बेघरों को आवास उपलब्ध कराने को लेकर बातें रखी। इसके अलावा कई बार ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री और सचिव ने भी केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय से संपर्क साधा। बताया गया कि राज्य में चिन्हित सभी बेघर प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए सभी अर्हता पूरी करते हैं। नक्सली हमले में शहीद जवानों को राज्यपाल और सीएम ने दी श्रद्धांजलि। Jharkhand के चाईबासा जिले में नक्सलियों के साथ हुए मुठभेड़ में शहीद हुए सब इंस्पेक्टर अमित तिवारी और आरक्षी गौतम को Jharkhand जगुआर के मुख्यालय में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। गमगीन माहौल में Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सब इंस्पेक्टर अमित तिवारी और आरक्षी गौतम को श्रद्धांजलि दी है। बता दें, Jharkhand के चाईबासा में नक्सलियों के द्वारा घात लगाकर किए गए हमले में सोमवार की रात 2012 बैच के सब इंस्पेक्टर अमित तिवारी और आरक्षी गौतम कुमार शहीद हो गए थे। मंगलवार को दोनों के पार्थिव शरीर को हेलीकॉप्टर के जरिए Ranchi लाया गया, जहां अस्पताल में दोनों का पोस्टमार्टम किया गया। Jharkhand दौरे पर आ रही है चुनाव आयोग की टीम। लोकसभा चुनाव के लिए दो दिनों के दौरे पर आ रही चुनाव आयोग की टीम 17 अगस्त को बैठक करेगी। इस दौरान मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम 2024 की समीक्षा होगी। इसके अलावा आयोग के समक्ष Jharkhand में मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम की प्रगति से संबंधित प्रेजेंटेशन प्रस्तुत किया जाएगा। बता दें, लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी में जुटी भारत निर्वाचन आयोग की टीम दो दिनों के दौरे पर Jharkhand आ रही है। ये टीम 16 अगस्त के शाम तक Ranchi पहुंच जाएगी। Senior deputy commissioner doctor Dharmendra Sharma के नेतृत्व में senior deputy commissioner Nitesh Vyas, Manoj Kumar Sahu, principal secretary Arvind Anand, under secretary Tanuja Kumari और सेक्शन ऑफिसर देवेश कुमार इस टीम में शामिल रहेंगे।
Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा के कई आवेदन निरस्त। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में आवेदन करने वाले कई अभ्यर्थियों के आवेदन निरस्त कर दिए हैं। इन अभ्यर्थियों के आवेदन संख्या की सूची भी जारी कर दी गई है। आयोग ने कहा है कि कई अभ्यर्थियों ने आवेदन शुल्क जमा कराने की निर्धारित तिथि 8 अगस्त 2023 तक वर्ग कोटि में संशोधन करने के फलस्वरूप डिमांड ड्राफ्ट आयोग कार्यालय में आकर जमा नहीं कराया। इसी के चलते इनके आवेदन निरस्त किए गए हैं। जिन अभ्यर्थियों के आवेदन जेएसएससी प्रतियोगिता परीक्षा में निरस्त किए गए हैं, उनकी संख्या 35 है। जेएसएससी की ओर से जारी नोटिस के अनुसार Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन दिनांक 1 जून से 10 जुलाई 2023 की मध्यरात्रि तक आमंत्रित किए गए थे। नक्सली हमले में साथी के साथ शहीद हुए एसआई। पश्चिमी सिंहभूम के टोटो में सोमवार देर शाम एक बार फिर सुरक्षा बलों के जवान और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हो गई। इस मुठभेड़ में Jharkhand जगुआर के इंस्पेक्टर और एक जवान शहीद हो गए। शहीद सब इंस्पेक्टर अमित तिवारी और हवलदार गौतम कुमार तुम्बा हका और सरजम बोरू जंगल के रास्ते में एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर दस्ते के साथ हुई इस मुठभेड़ में नक्सलियों से लोहा ले रहे थे। गौतम 2012 बैच के अधिकारी थे। उन्हें सात से आठ गोली लगी, जबकि हवलदार को चार गोली लगने की बात कही जा रही है। शहीद एसआई पलामू जिला का निवासी बताए गए हैं। चाईबासा एसपी ने मुठभेड़ में दो जवानों के शहीद होने की पुष्टि की है। 15 अगस्त के बाद अब होगा सूखे का आकलन। Jharkhand के कई जिले में इस बार बारिश ठीक से नहीं हुई है, जिसके कारण से वे सूखे के कगार पर हैं। 14 अगस्त तक राज्य में सिर्फ सैंतीस प्रतिशत ही धान की रोपनी हुई है। वहीं 15 अगस्त के बाद विभाग सुखाड़ से प्रभावित खेतीबाड़ी का आकलन करेगा। बता दें, जुलाई के अंतिम सप्ताह और अगस्त में कुछ जिलों में हुई अच्छी मानसून वर्षा के बावजूद राज्य में इस वर्ष भी सामान्य से काफ़ी कम वर्षपात का असर खरीफ फसल की खेती पर पड़ा है। मौसम केंद्र Ranchi के ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार 1 जून 2023 से 14 अगस्त 2023 तक राज्य के 24 में से 21 जिलों में अभी भी वर्षपात सामान्य से कम है। चतरा में जहां स्थिति बेहद ही विकट है, जहां सामान्य से बासठ प्रतिशत कम वर्षा हुई है, वहीं अन्य 20 जिलों में भी वर्षपात की स्थिति ठीक नहीं है। सिमडेगा, गोड्डा और साहिबगंज को छोड़ राज्य के बाकी सभी 21 जिलों में कम वर्षपात का नकारात्मक असर खेती पर पड़ा है। राज्यपाल ने dumka में किया ध्वजारोहण। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उपराजधानी dumka के पुलिस लाइन मैदान में ध्वजारोहण किया। इससे पहले उन्होंने परेड का निरीक्षण किया। दरअसल वह सोमवार की शाम ही सड़क मार्ग से dumka पहुंचे थे। राज्यपाल ने कहा, dumka में मल्टी इंजन रेटिंग स्तर तक का कमर्शियल पायलट लाइसेंस यानी सीपीएम प्रशिक्षण प्रारंभ कराने का प्रस्ताव डीजीसीए भारत सरकार को भेज दिया गया है। इसमें राज्य के अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक और पिछड़े वर्ग के कुल पंद्रह युवाओं को शत प्रतिशत अनुदान पर सीपीएल प्रशिक्षण सहित एयरबस 320 स्तर के वायुयान पर टाइप रेटिंग प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। प्रत्येक प्रशिक्षु पर सरकार लगभग इकसठ लाख रुपए का व्यय वहन किया जाएगा। Jharkhand की एकलौती जलसाहिया मानसी लाल किले पर हुई सम्मानित। लाल किले के प्राचीर से स्वतंत्रता दिवस पर तिरंगा लहराता हुआ तिरंगा देखना हर किसी का सपना होता है। बता दें, धनबाद के एक छोटे से गांव गोपीनाथ डीह गांव की मानसी ने अपने कर्म के बदौलत यह उपलब्धि हासिल की है। एक आम दर्शक न बनकर विशिष्ट अतिथि के तौर पर स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम में शामिल हुई। धनबाद ही नहीं पूरे Jharkhand का नाम देश में रोशन किया। गोपीनाथ डीह गांव की मानसी बनर्जी पूरे Jharkhand की इकलौती जलसैया है, जिन्हें हर घर नल पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका के लिए विशिष्ट अतिथि के तौर पर स्वतंत्रता दिवस समारोह में न केवल आमंत्रित किया गया बल्कि उन्हें सम्मानित भी मिला। बता दें, केंद्रीय जल मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत समेत अन्य मंत्रियों ने मानसी को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। मानसी के यहाँ तक की उपलब्धि की कहानी भी बहुत रोचक है। मुख्यमंत्री के संबोधन के मुख्य बातें: राज्य की जनता के सहयोग से एक सशक्त Jharkhand के निर्माण का संकल्प, अबुआ आवास योजना की शुरुआत जिसके तहत जरूरतमंद लोगों को आवास उपलब्ध कराएगी सरकार, आपका अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम इस साल भी जारी रखने का निर्णय, राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया तेज होगी जिसके तहत अड़तीस हजार पदों पर नियुक्ति के लिए अधिसूचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेज दी गई है। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत लाभुकों की उम्र सीमा 45 से बढ़ाकर 50 वर्ष कर दी गई है, जिसमें पचास हजार रुपये तक के ऋण के लिए किसी भी गारंटर की आवश्यकता नहीं है। वहीं गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना से राज्य के वैसे छात्र जो बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होने के बाद आर्थिक कारणों से उच्च शिक्षा प्राप्त करने से वंचित रह जाते हैं, उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। Jharkhand में अड़तीस हजार पदों पर भर्ती के लिए निकला विज्ञापन। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में नियुक्ति की प्रक्रिया को तेज करते हुए विभिन्न कोटि के लगभग अड़तीस हजार पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेज दी गई है, जिसमें से छत्तीस हजार पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन प्रकाशित किया जा चुका है। वहीं Cm Hemant ने कहा है कि पहले लोगों को योजनाओं की जानकारी और उनका लाभ लेने के लिए जिला और प्रखंड स्तर के कार्यालयों का चक्कर लगाना पड़ता था, लेकिन अब आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के तहत सरकार लोगों के दरवाजे पर पहुंच रही है। सस्ती दवा सस्ता घर, चुनाव से पहले पीएम मोदी का ऐलान। अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले लाल किले से अपने आखिरी संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सस्ती दवा सस्ता घर से लेकर महिला उत्थान समेत पांच बड़े ऐलान किए हैं। इसके अलावा पीएम मोदी ने मणिपुर हिंसा की भी बात की और कहा कि शांति से ही वहां समस्या का समाधान निकाला जा सकता है। पीएम मोदी ने कहा है कि उनकी सरकार अगले महीने 17 सितंबर यानी विश्वकर्मा जयंती पर तेरह हजार से पंद्रह हजार करोड़ रुपए के आवंटन के साथ पारंपरिक कौशल वाले लोगों के लिए विश्वकर्मा योजना की शुरुआत करेगी। यह योजना विशेष रूप से ओबीसी समुदाय से आने वाले बढ़ई, लोहार, सुनार, नाई आदि कुशल श्रमिकों के लिए होगी।
जवानों के शहीद होने पर डीजीपी ने जताया गहरा शोक। चाईबासा के टोटो थाना क्षेत्र में देर रात नक्सली मुठभेड़ में Jharkhand जगुआर के सब इंस्पेक्टर और जवान के शहीद होने पर राज्य पुलिस महानिदेशक अजय कुमार सिन्हा ने दुख व्यक्त किया है। घटना पर प्रतिक्रिया देते हुए डीजीपी अजय कुमार सिन्हा ने कहा कि नक्सलियों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान कल रात यह घटना घटी है क्योंकि नक्सलियों के पैर उखड़ चुके हैं और अब खत्म होने के कगार पर हैं। ऐसे में नक्सली Jharkhand पुलिस अभियान से जुड़े लोगों को अपना निशाना बनाते हैं, नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। पुलिस इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। इस घटना से पुलिस के मनोबल पर प्रतिकूल असर नहीं पड़ा है। ऑपरेशन इसी तरीके से आगे भी जारी रहेगा। Jharkhand के बुढ़ा पहाड़ पर पहली बार शान से लहराया तिरंगा। करीब तीन दशक से माओवादियों के कब्जे में रहे बुढ़ा पहाड़ मंगलवार को पहली बार आज़ादी का तिरंगा लहराया। इसे लेकर बुढ़ा पहाड़ कैंप पर पूरी तैयारी की गई थी। बुढ़ा पहाड़ पर बसने वाले लोगों ने पहली बार आज़ाद भारत का जश्न मनाया, तिरंगे को सलामी दी। स्वतंत्रता दिवस पर आयोजित इस कार्यक्रम को लेकर बुढ़ा पहाड़ पर बसे लोगों के चेहरे पर मुस्कान दिखी। सुरक्षा को लेकर सीआरपीएफ के जवान पूरी तरह चौकस दिखे। कभी इस बुढ़ा पहाड़ पर माओवादियों की दहशत थी, पूरा इलाका गोलियों की गूंज से गूंजती रहती थी। दो लोगों की मौत से धनबाद के झरिया में स्थिति बेकाबू। Jharkhand के धनबाद जिले के झरिया के लोदना क्षेत्र के कुंजामा अंतर्गत संचालित एटी देव प्रभा आउटसोर्सिंग परियोजना में मंगलवार को ओबी डंपिंग करने के दौरान भारी वाहन हॉलपेक की चपेट में आकर कंपनी के कैंपर वाहन चालक लोदना श्रमिक कल्याण निवासी जया चौहान व इंचार्ज भोली निवासी राजा कुमार की मौत हो गई। कैंपर पूरी तरह चपटा हो गया। घटना की सूचना पर आक्रोशित लोगों ने हॉलपेक व अन्य वाहन को तोड़फोड़ कर दी और पोकलेन में आग लगा दी। लोदना पुलिस के साथ ग्रामीण की नोकझोंक भी हो गई। ग्रामीण काफी आक्रोशित थे। भीड़ पर काबू पाने के लिए पुलिस ने फायरिंग भी की है। मंत्री आलमगीर ने सिद्धू कान्हू स्टेडियम में किया ध्वजारोहण। Jharkhand सरकार में संसदीय कार्य व ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि राज्य में लगातार विकास के काम किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ग्राम सड़क सुदृढ़ीकरण योजना के तहत क्षतिग्रस्त ग्रामीण सड़कों की विशेष मरम्मत कराते हुए ग्रामीण आबादी का सरकारी कार्यालय, स्कूल, कॉलेज, स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल व बाजार तक आवागमन सुगम बनाने का लक्ष्य है। मंगलवार को सिद्धू कान्हू स्टेडियम में ध्वजारोहण के बाद वहां मौजूद लोगों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि इस योजना के तहत प्रखंड मुख्यालय, महाविद्यालय, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, थाना आदि को जोड़ने वाली सड़क के चौड़ीकरण का लक्ष्य रखा गया है।
Jharkhand में नक्सलवाद के खिलाफ अंतिम चरण में लड़ाई डीजीपी। Jharkhand के डीजीपी ने झंडा फहराने के बाद पुलिस की कई उपलब्धियां गिनाई। साथ ही उन्होंने बताया कि नक्सलियों के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी है। साइबर क्राइम को भी महत्वपूर्ण चुनौती बताते हुए उनके जरिए कई अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाने के बारे में भी जानकारी दी। बता दें, स्वतंत्रता दिवस के मौके पर Jharkhand पुलिस मुख्यालय में डीजीपी अजय कुमार ने झंडा फहराया। इसके बाद उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए राज्य पुलिस की कई उपलब्धियां गिनाई। भाषण को आगे बढ़ाते हुए कहा है कि नक्सलियों के खिलाफ हमारी निर्णायक लड़ाई चल रही है। इसमें हमारे सभी सुरक्षा बल जी जान से लगे हुए हैं। इसमें हमारा कुछ नुकसान भी हुआ है, लेकिन इसके बावजूद हम मोर्चा पर डटे हुए हैं। Jharkhand में तेजी से पैर पसार रहा डेंगू। जमशेदपुर में डेंगू के केस तेजी से बढ़ रहे हैं। उसके साथ Ranchi और साहेबगंज में भी कुछ केस कंफर्ट हुए हैं। डेंगू वाले इलाकों में टीम बनाकर भेजी जा रही है ताकि घरों में स्टोर पानी को बहाया जा सके। जो नियम का पालन नहीं कर रहे हैं उन पर जुर्माना भी लगाया जा रहा है। बता दें, जमशेदपुर के मानगो इलाकों में डेंगू तेजी से पैर पसार रही है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार 13 अगस्त से 27 केस कंफर्म हो चुके थे। वहीं अब तक 170 डेंगू मरीज सिर्फ जमशेदपुर में मिल चुके हैं। Ranchi में 20 और साहेबगंज में 30 केस कंफर्म हुए हैं। डेंगू प्रभावित इलाकों में स्वास्थ्य विभाग और नगर निगम ने मच्छरों को नियंत्रित करने के लिए अभियान शुरू कर दिया है, जिसमें वे टीम बनाकर लोगों के घर में जाकर बहुत दिनों से स्टोर पानी को बहा रहे हैं। Ranchi में 25 लाख रंगदारी मांगने के मामले में महिला सहित दो गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के हिंद पीढ़ी थाने के पुलिस ने आज़ाद हिंद फर्मा के मालिक से 25 लाख रुपए रंगदारी मांगने के मामले में महिला सहित दो अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इस मामले में होटवा जेल में बंद आरोपी छोटू खान के इशारे पर घटना को अंजाम देने का मामला सामने आया है। इधर पुलिस ने गिरफ्तार आरोपियों के पास से कई मोबाइल सहित सिम बरामद किया है। बता दें, 12 अगस्त 2023 को Ranchi के हिंद पीढ़ी थाना में आज़ाद हिंद फार्मा के मालिक ने शिकायत दर्ज कराई थी। इसके तहत उनके मोबाइल पर अज्ञात अपराधियों ने व्हाट्सएप के माध्यम से 25 लाख रुपए की रंगदारी मांग और नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दी थी। मौसम केंद्र Ranchi के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि 15 से लेकर 18 अगस्त के बीच राज्य के ज़्यादातर हिस्से में बारिश की गतिविधियां बढ़ेगी। गर्जन और वज्रपात का भी खतरा हो सकता है। कुछ जगहों पर भारी बारिश भी होने का अनुमान है। उसके बाद 19 और 20 अगस्त को भी कई स्थानों में गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हो सकती है। बता दें, सोमवार को शहर का अधिकतम तापमान 33 डिग्री के आसपास रहा। वहीं मंगलवार को इसमें एक डिग्री गिरावट आ सकती है। इसके बाद अधिकतम तापमान अगले कई दिनों तक 30 डिग्री पर रह सकता है।
Cm Hemant की ईडी को चेतावनी, समन वापस ले। Ranchi में हुए जमीन घोटाले के केस में ईडी के समन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को जांच एजेंसी के दफ्तर नहीं पहुंचे। हेमंत को दिन के 11 बजे ईडी दफ्तर पहुंचना था, लेकिन उन्होंने उपस्थिति होने के बजाय एक पत्र भेजा। इसमें हेमंत सोरेन ने ईडी को समन वापस लेने को कहा है। उन्होंने पत्र में लिखा है, समन वापस नहीं लिया गया तो वे कानूनी लड़ाई लड़ेंगे। आरोप लगाया कि ईडी ने राजनीति से प्रेरित होकर समन किया है। बता दें कि ईडी ने हेमंत को 8 अगस्त को समन जारी किया था। हेमंत ने ईडी के सहायक निदेशक को भेजे पत्र में समन को गलत ठहराया। पत्र के अनुसार मुख्यमंत्री ने लोकपाल, सीबीआई और ईडी को अपनी और अपने परिवार की संपत्ति से जुड़े सभी दस्तावेज और जानकारी दे दी है। ईडी चाहे तो वह इन एजेंसियों से दस्तावेज ले सकती है। दोबारा या अन्य जानकारी मांगने पर वह उपलब्ध करा सकते हैं। धन्यवाद।